मिठाई का नाम सुनते ही लोगों के मुंह में पानी आ जाता है। बाजारों में दुकानों पर अलग अलग तरह की कई मिठाइयाँ बिकती है, लेकिन बात अगर पेड़े की हो तो शायद ही कोई हो जो खाना पसंद न करे। ऐसी ही एक दुकान है मध्य प्रदेश के खरगोन शहर में, जो सिर्फ पेड़े के लिए फेमस है। यह दुकान कन्नू भाई पेड़े वाले के नाम से न सिर्फ खरगोन में बल्कि विदेशों में भी प्रसिद्ध है। शहर के सराफा बाजार में स्थित यह दुकान लगभग पिचासी वर्षों से संचालित हो रही है। सबसे पुराने दुकानों में भी शुमार है। यहाँ बिकने वाले पेड़े का हर कोई दीवाना है। जो एक बार खाता है वो दोबारा कहीं नहीं जाता। Local18 से खास बातचीत में दुकान संचालक नितिन गुजराती ने बताया कि खरगोन में उनकी दुकान काफ़ी पुरानी है। उनके दादा कन्हैया लाल गुजराती ने ही शहर में पेड़े बनाने का और बेचने का काम शुरू किया था। शहर के लोग उन्हें कन्नू भाई कहकर पुकारते थे, इसीलिए उनकी दुकान का नाम कन्नू भाई पेड़े वाला रखा गया है। वे बताते हैं कि रिकॉर्ड के अनुसार 1938 में यहाँ दुकान शुरू हुई थी, हालांकि दुकान इससे भी पुरानी है। कन्नू भाई दूध का व्यवसाय करते थे, फिर उन्होंने पेड़े बनाने का काम शुरू किया। शुरुआत में पेड़े का साइज काफ़ी बड़ा हुआ करता था। थाल में करीब 125 ग्राम का एक पेड़ा बनता था, लेकिन समय के साथ अब साइज छोटा हो गया है। फिलहाल दो वैरायटियों में यहाँ पर पेड़े बनते हैं। पहला स्पेशल पेड़ा जो कम शक्कर में बनता है, दूसरा नॉर्मल पेड़ा जो मीठा होता है। दुकानदार बताते हैं कि 20 रुपए किलो तक पेड़े यहाँ उन्होंने बिकते हुए देखे हैं। हालांकि इससे भी कम कीमत में यहाँ पेड़े बिका करते थे, लेकिन अब महंगाई बढ़ने से 400 और 450 रुपए किलो में पेड़े बेच रहे हैं। ग्राहकों की माने तो इतने वर्षों में स्वाद में कोई बदलाव नहीं आया। मावे की सिकाई अच्छी होने से लंबे समय तक यह पेड़े खाए जा सकते हैं। दुकानदार नितिन ने बताया कि उनके यहाँ बनने वाले पेड़े शहर ही नहीं बल्कि विदेशों में भी जाते हैं। सऊदी अरब, कोरिया जैसे कई देशों में यहाँ के पेड़ों की खास डिमांड रहती है।
ये कन्नू भाई पेड़े वाले के नाम से मिठाई दुकान सराफा बाजार झंडा चौक पर स्थित है ये खरगोन में। और ये बहुत पुरानी दुकान है क्योंकि मेरे पिताजी सुरेश चंद गुजराती, उनके भी पिताजी कन्हैया लाल गुजराती जो है, जिनको सारे गांव में छोटे नाम से कन्नू भाई कन्नू भाई के नाम से जानते थे, उन्हीं के नाम से दुकान प्रसिद्ध है। उन्होंने ये दुकान डाली थी तो 1938 से इस जगह पर ही विद्यमान है। हाँ, चल रही है।
और स्पेशली पेड़े के लिए।
स्पेशल पेड़े के लिए ही बनी हुई है। उस समय पर पेड़े सवा सौ ग्राम आधा पाव के पेड़े, बड़े बड़े पेड़े बनाए जाते थे थाल में, तो रबड़ी और पेड़े खास इसके लिए। अब तो दूध वैसा मिलता नहीं है, इसलिए यहाँ रबड़ी का पेड़े से ही फुर्सत नहीं मिल पाती, तो हम लोग अब पेड़े पे ही ज़्यादा ध्यान देते हैं, रबड़ी नहीं।
अच्छा, तो मतलब स्पेशली लोग आते होंगे पेड़े के लिए यहाँ पर?
स्पेशल आते हैं यहाँ। अपने यहाँ मावे की अच्छी तरह से सिकाई की जाती है, उसकी वजह से मिठाई की टाइम लिमिट ज़्यादा रहती है, इसलिए लोग बाहर भी ले जाते हैं।
हाँ, शहर से बाहर नहीं, विदेशों में भी जाती है।
मतलब शहर से बाहर के लोग भी आते हैं। अच्छा।
कोरिया है, सऊदी अरब है, मुल्ला जी वगैरह, हमेशा हर आठवें चौथे दिन कोई ना कोई तो बाहर का वो पार्सल जाता ही है। तो बड़े छोटे दो वैरायटी बनाते हैं, एक कम शक्कर की रहती है, जैसे स्पेशल नाम ग्राहकों ने ही दिया है उसको नाम स्पेशल पेड़े, और बाकी छोटे पेड़े जो है मीडियम अपनी शक्कर के जो रहते हैं वो चार सौ रुपये किलो और चार सौ चालीस रुपये किलो में कम शक्कर है। इसकी बर्फ़ी भी मिलेगी, पेड़े भी मिलेंगे।
तो मतलब कैसे हुई होगी, कुछ है जानकारी?
आ, इसकी शुरुआत तो क्या है कि दूध का बिजनेस तो करते ही थे हमारे यहाँ पहले से, उसके साथ मिठाई का डाला था, तो तब से मिठाई पेड़े प्रसिद्ध थे बड़े वाले, तो पेड़े से ही चालू किया। फिर बाद में महंगाई के दौर में फिर उसका साइज़ छोटा, कम शक्कर, जैसे ऑन डिमांड ग्राहकों के आती गई वैसे बढ़ाते गए।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।